तो आइए आज की क्लास में हम देखने वाले हैं ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रिया को संतुलित करने की विधियां। सो गाइज यहाँ पर ऑक्सीकरण अपचयन जो अभिक्रिया होती है उनको संतुलित करने की बहुत सारी विधियां हैं, लेकिन ये यहाँ पर मैं एक इंपॉर्टेंट विधि का नाम लूंगा जिसका नाम है आयन इलेक्ट्रॉन विधि या फिर अर्ध अभिक्रिया विधि। सो गाइज इसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे किस तरह से आप अभिक्रिया को संतुलित कर सकते हैं आयन इलेक्ट्रॉन विधि द्वारा या अर्ध अभिक्रिया विधि द्वारा। सो गाइज सबसे पहले हम यहाँ पर आयन इलेक्ट्रॉन विधि संतुलित करने से पहले कुछ नियम है उसको मैं लिख लेता हूँ, उसके बाद में बताता हूँ। सो गाइस ध्यान दें कि अगर आयन इलेक्ट्रॉन विधि या अर्ध अभिक्रिया विधि में आप समीकरण संतुलित करना चाहते हैं तो गाइस ये नियम होते हैं कुछ, इसको ध्यान में रख करके आपको संतुलित करना होता है। तो गाइस समझिए एक एक नियम को। तो पहला नियम ये कहता है कि सबसे पहले हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा अन्य तत्वों को उचित संख्या का गुणा करके संतुलित करते हैं। सिंपल लॉजिक है, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को छोड़ देना और दूसरे कोई तत्व यानी कि जैसे सोडियम हो सकता है, मैग्नीशियम हो सकता है, इस टाइप से, तो उनको संतुलित करना है उचित संख्या का गुणा करके, यानी कि ये काम पहले करना है, पहले नियम है। दूसरा काम क्या करना है, दोनों ओर से जिस और जितने ऑक्सीजन की कमी होती है उतने हमको एच टू ओ जोड़ देना है। समझना, जिस और जितने ऑक्सीजन की कमी होती है उतने हमको एच टू ओ जोड़ देना है और जितने हाइड्रोजन की कमी होती है उसमें H plus जोड़ देना है। ध्यान रहे कि इसमें केवल अम्लीय माध्यम हो, केवल कैसा माध्यम हो, अम्लीय माध्यम। अगर क्षारीय माध्यम होगा तो दोनों और OH जोड़ देंगे, जितने हाइड्रोजन H plus जोड़ते हैं उतने हम OH जोड़ेंगे। सो गाइस तीसरा ध्यान देना है, जिस और इलेक्ट्रॉन की जितनी कमी होती है उतने हम क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन जोड़ देते हैं। और लास्ट एंड फाइनल हो जाएगा, दोनों अभिक्रिया में इलेक्ट्रॉन की संख्या को बराबर करने के लिए उसमें उचित संख्या का गुणा कर देते हैं, यानी कि उस संख्या को बराबर करने के लिए हम क्या करेंगे, उचित संख्या का गुणा कर देते हैं। तो गाइस आइए हम देखते हैं समीकरण को कैसे संतुलित करते हैं अम्लीय माध्यम एंड क्षारीय माध्यम को। सो गाइस समीकरण फर्स्ट है जो कि अम्लीय माध्यम में मैंने इस टाइप से लिखी है, देखिए B R two plus H two O two, इसे बनेगा क्या, B R O three minus H two O. So guys हम जानते हैं कि हमारी विधि कौन सी है, अर्ध अभिक्रिया विधि, या फिर इसको कहते हैं क्या, आयन इलेक्ट्रॉन विधि। तो हम जानते हैं कि ये क्या है, अभिकारक, ये क्या है, उत्पाद। तो इसके थ्रू क्या बन गया, B R O three minus, और एच टू ओ टू के थ्रू क्या बन गया, एच टू ओ। तो ये दोनों अर्ध अभिक्रिया और ये दोनों अर्ध अभिक्रिया। तो हम सबसे पहले लेंगे इक्वेशन फर्स्ट जो कि अर्ध अभिक्रिया के रूप में लेंगे, कौन सा, B R two plus, sorry B R two plus नहीं आएगा यहाँ, सीधा इसे प्रोडक्ट बनता है वो आएगा B R O three minus. So guys यहाँ पर ध्यान देना कि हमने नियम में पढ़ा था क्या कि सबसे पहले ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के अलावा जो भी होता है उनको हम क्या करते हैं, संतुलित करते हैं उचित संख्या का गुणा करके, जो कि यहाँ पर बी आर कितने, दो है, यहाँ पर कितना एक है, यहाँ पर दो हमको करना पड़ेगा। तो क्या करेंगे, हम उचित संख्या का गुणा कर देंगे, तो बी आर टू इससे बनेगा product two B R O three minus, Q two लगा दिया तो यहाँ पर दो बी आर और यहाँ भी दो बी आर हो जाएंगे। अब हम क्या क्या देखेंगे, ऑक्सीजन को देखेंगे। देखिए गाइस ऑक्सीजन यहाँ पर कितने, दो तो आगे और तीन, मतलब कितने हो गए, तीन दूनी छः, तो छः ऑक्सीजन यहाँ पर है, केवल यहाँ पर एक भी नहीं है, है ना। तो यहाँ पर एक भी नहीं है तो हमको क्या करना पड़ेगा, उतने हम एच टू जोड़ देंगे। तो यहाँ पर समझना guys, B R two plus इसमें कितने एच टू जोड़ने पड़ेंगे, सिक्स, तो सिक्स एच टू जोड़ देते हम, और आगे हो जाएगा क्या, two B R O three minus. अब क्या देखते हैं हम, हाइड्रोजन को देखते हैं। देखिए गाइस यहाँ पर हमने देखा ऑक्सीजन को देखा, ऑक्सीजन को देखा, या ऑक्सीजन ओ टू में ही होता है हमेशा, द्विपरमाणुक होता है इसलिए। और यहाँ पर हमने क्या देखा, अन्य परमाणु, है ना, अन्य परमाणु देखा। अब यहाँ पर हम क्या देखेंगे, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन भी द्विपरमाणुक होता है, वो एच टू में होता है। यहाँ पर हाइड्रोजन को हमने देखा, है ना। अब देखना यहाँ पर गाइज, यहाँ पर हाइड्रोजन कितने, छह दूनी बारह, और यहाँ पर एक भी नहीं है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, उतने H plus जोड़ेंगे। तो यहाँ पर समझना B R two plus six H two O, और एक यहाँ से हो जाएगा two B R O three minus plus बारह, क्या जोड़ देंगे हम, H plus जोड़ देंगे। चूँकि गाइज यहाँ पर ध्यान रखना माध्यम अम्लीय, इसलिए हमने H plus जोड़ा। अगर क्षारीय माध्यम होता तो कहाँ जोड़ते हम, यहाँ पर ओ एच जोड़ते, जितने H plus जोड़े उतने ओ एच जोड़ते दोनों साइड, यहाँ पर भी ओ एच जोड़ते, यहाँ पर भी ओ एच जोड़ते, लेकिन ये अम्लीय माध्यम इसलिए सिर्फ H plus जोड़ दिया। अब देखते हैं हम इलेक्ट्रॉन या फिर आयन। देखिए यहाँ पर कोई आवेश नहीं है इसके ऊपर, यहाँ पर देखते हैं तो माइनस, लेकिन कितने, दो, तो यहाँ पर हो जाएंगे माइनस के दो, और प्लस के कितने हो जाएंगे बारह, तो कितने हो जाएंगे प्लस के दस। देखना गाइज हमेशा प्लस होता है वो, वहाँ पर प्रोटॉन की संख्या ज़्यादा होती है, और जहाँ पर माइनस का साइन ज़्यादा होता है वहाँ पर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, तो यहाँ पर प्लस दस इलेक्ट्रॉन की कमी है, यानी कि प्रोटॉन दस कितने ज़्यादा हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दस इलेक्ट्रॉन जोड़ देंगे, तो B R two plus six H two O, आगे जाके two B R O three minus plus बारह एच प्लस, और कितने हम जोड़ देंगे इलेक्ट्रॉन, दस इलेक्ट्रॉन जोड़ देते हैं। तो ये इक्वेशन बन जाती है फर्स्ट। अब इक्वेशन हम सेकंड लिखते हैं जो कि अर्ध अभिक्रिया के रूप में है ना, अर्ध अभिक्रिया के रूप में हम सेकंड इक्वेशन देखते हैं। एच टू ओ टू, उससे बन रहा था हमारा क्या, एच टू ओ। देखिए गाइस यहाँ पर समझना कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा कोई भी परमाणु नहीं है, इसलिए हमको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर सबसे पहले हम देखेंगे ऑक्सीजन को। ऑक्सीजन यहाँ पर कितने हैं, दो, यहाँ पर एक है, यानी कि यहाँ पर हमको क्या करना पड़ेगा, एक एच टू जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम क्या रखेंगे एच टू ओ टू, और यहाँ से हो जाएगा H two O plus H two O. तो ये हो जाएंगे एच टू ओ टू, और यहाँ से हो जाएगा टू एच टू ओ। क्या हो जाएगा, टू एच टू, क्योंकि दो एच टू है। अब किसको देखेंगे, हाइड्रोजन को। यहाँ पर हाइड्रोजन कितने, दो, लेकिन यहाँ पर कितने, चार, है ना, दो दूनी चार। तो यहाँ पर हम इसको हाइड्रोजन की संख्या बराबर करने के लिए यहाँ पर क्या करेंगे, एच प्लस जोड़ देंगे। तो H two O two plus two H plus जोड़ देंगे तो कितने हो जाएंगे, चार हाइड्रोजन और टू एच टू ओ।
अब क्या करेंगे, आयन को देखेंगे। देखिए गाइस आयन होता है यहाँ पर कितने, प्लस के दो, और यहाँ पर एक भी नहीं है, जीरो है, यानी कि यहाँ पर दो प्रोटॉन ज़्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन जोड़ेंगे दो, तब जाके यहाँ पर इक्वल हो जाएंगे दोनों में। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, H two O two plus दो एच प्लस, यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन जोड़ने पड़ेंगे, दो इलेक्ट्रॉन जोड़ दिए, और यहाँ तो वही रहेगा टू एच टू ओ। ये इक्वेशन बन जाएगी अपन की सेकेंड। देखिए गाइज यहाँ पर फर्स्ट इक्वेशन ये बनी और सेकेंड इक्वेशन यहाँ बनी इस टाइप की। अब ध्यान देना है कि जब हमने पढ़ा था कि दोनों सम, अर्ध समीकरण में इलेक्ट्रॉन की संख्या समान करने के लिए हम उचित संख्या का गुणा करते हैं, तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन दो है, लेकिन यहाँ पर इलेक्ट्रॉन कितने, दस है। तो यहाँ पर कौन सा गुणा करेंगे ताकि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन समान आ जाए, तो यहाँ पर हम कितना का गुणा करेंगे, पाँच का। तो पाँच का गुणा करेंगे तो यहाँ पर दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, यहाँ पर भी दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, लेकिन इसको छोड़ते हैं ना, क्योंकि यहाँ पर ऑलरेडी दस इलेक्ट्रॉन है, इसको छोड़ना है। तो गाइज छोड़ेंगे तो भी चलेगा और इसमें एक का गुणा कर देंगे तो भी चलेगा, क्योंकि एक का गुणा करेंगे तो दस ही इलेक्ट्रॉन रहने वाले हैं, बाकी कोई इसमें परिवर्तित नहीं होगा, इसलिए छोड़ते हैं इसको। सेकेंड वाले में कितना का गुणा करेंगे हम, तो समीकरण हम सेकेंड में पाँच का गुणा करने पर ऐसे लिखेंगे। देखिए इस टाइप से लिखा मैंने, समीकरण दूस, दूसरी है ना, समीकरण दो में पाँच का गुणा करने पर। सो गाइस हम क्या करेंगे, पाँच का गुणा कर देंगे, तो यहाँ पर समझना पाँच क्या हो जाएगा, एच टू ओ टू हो जाएगा, फिर दस एच प्लस हो जाएगा और दस इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, और आगे जाके प्रोडक्ट बन जाएगा क्या, दस एच टू बन जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दो है तो पहले से दो है तो क्या हो जाएगा, दस एच टू हो जाएगा। ये समीकरण हो जाएगी तीसरी। अब हम क्या करेंगे गाइज, क्योंकि दोनों अर्ध समीकरण को मिलाना पड़ेगा तब जाके हम संतुलित समीकरण प्राप्त कर सकेंगे। तो यहाँ पर ये तीसरी बनी समीकरण, जो तीसरी है, समझना गाइज, समीकरण ऐसा नहीं है, समीकरण समीकरण जो तीसरी व पहली को मिलाने पर, इन दोनों को हम क्या करते हैं, मिलाएंगे। क्या करेंगे, मिलाएंगे, तो मिलाने पर। सो गाइज हम ध्यान देना कि यहाँ पर देखिए ये अभिकारक है और ये प्रोडक्ट है, यानी कि उत्पाद है, तो अभिकारक और अभिकारक, यहाँ पर पहली समीकरण कौन सी ये रही है ना, तो इसमें अभिकारक और इसमें अभिकारक दोनों को मिलाएंगे, यहाँ उत्पाद यहाँ उत्पाद, इन दोनों को मिलाते हैं। तो समझिए क्या होता है आगे। तो गाइस मैं मिलाता हूँ यहाँ पर, समझना। अब प्रोडक्ट को मिलाते हैं। अब देखते गाइज यहाँ पर जो भी इस साइड और इस साइड समान समान है तो उसको हम काट देंगे। जैसे कि दस इलेक्ट्रॉन यहाँ पर कट जाएगा और यहाँ पर भी दस इलेक्ट्रॉन कट जाएगा, और दूसरा क्या कटेगा, यहाँ पर दस एच टू कटेगा, तो यहाँ पर कितना पाँच सॉरी छः एच टू कट जाएगा, और यहाँ पर बारह एच प्लस है तो ये कटेगा दस एच प्लस से। तो अब क्या होगा वो समझना, बी आर टू तो वही रहेगा, यहाँ पर हम बी are to लिख देंगे, B R two plus six H two है, यहाँ पर टेन एच टू है, लेकिन यहाँ पर टेन एच टू चार एच टू रहेंगे, लेकिन इस साइड रहेंगे, प्रोडक्ट में रहेंगे ना। तो इससे क्या बच गया, एक तो फाइव एच टू बच गया, क्या बच गया, five H two O two बन जाएगा, पराक्साइड बच गया, प्लस बाकी कुछ नहीं बचा, सॉरी सॉरी गाइज, इस टाइप का हो जाएगा। और यहाँ से देखेंगे तो two B R O three minus, यहाँ से बारह H plus ten H plus यानी कि दो एच प्लस बच जाएंगे, प्लस यहाँ से हम देखेंगे गाइस तो देखिए यहाँ पर पाँच छः एच टू ओ थे, यहाँ पर टेन एच टू ओ यानी कि यहाँ पर फोर एच टू ओ बच जाएंगे। तो गाइस यहाँ पर ये हमारी होगी प्राप्त संतुलित समीकरण। तो गाइस यहाँ पर ध्यान देना, ये नहीं दिख रहा है तो आपको ध्यान देना, यहाँ पर इस टाइप से हमारी पांच संतुलित समीकरण प्राप्त हो गई। बी आर टू यहाँ पर दो है तो यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर ऑक्सीजन की बात करेंगे दस हो जाएंगे, तो यहाँ पर ऑक्सीजन कितना हो जाएंगे, ये तीन और छः हो गए, और छः के बाद ये चार दस हो गए। इसके बाद हाइड्रोजन देखेंगे तो यहाँ पर दस, यहाँ पर भी दो, और यहाँ पर कितना हो जाएंगे आठ, यानी कि ये भी दस हो जाएंगे। इस तरह से हमारी संतुलित समीकरण प्राप्त होती है। आगे हम देखते हैं क्षारीय माध्यम का। सो गाइस समीकरण मैंने दूसरी ले ली है जो कि क्षारीय माध्यम है, M N O four minus plus I minus और इससे प्रोडक्ट बनेगा M N O two plus I two. So guys यहाँ पर क्षारीय माध्यम है, ध्यान देना है कि जब हम H plus जोड़ेंगे तब दोनों साइड हम क्या करेंगे, ओ OH जोड़ेंगे, उतना फर्क है, बाकी कोई यहाँ पर चेंज नहीं होगा। जैसे अम्लीय माध्यम हमने संतुलित की वहाँ पर वैसे ही यहाँ पर संतुलित होगी, लेकिन वहाँ पर एक कंडीशन यहाँ पर अलग होगी थोड़ी। तो देखते हैं हम सबसे पहले हम क्या करते हैं, अर्ध अभिक्रिया लेते हैं, इससे क्या बन गया ये वाला, और इससे क्या बन गया ये वाला। तो यानी कि M N O four minus से एम एन ओ टू बन गया और आई माइनस से आई टू बन गया। समझना गाइस इक्वेशन, सबसे पहले हम अर्ध समीकरण पहली लेते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के अलावा जो भी होता है उसको हम संतुलित करते हैं उचित संख्या का गुणा करके। यहाँ पर एम एन एक है, यहाँ पर भी एक है, यानी कि पहले से संतुलित है, इसको संतुलित करने की जरूरत नहीं है। अब देखते हैं ऑक्सीजन को, यहाँ पर ऑक्सीजन कितने चार, यहाँ पर ऑक्सीजन कितने दो, लेकिन यहाँ पर हमको दो एच टू जोड़ने पड़ेंगे। तो यहाँ पर हम क्या देंगे M N O four minus और यहाँ से हो जाएगा एम एन ओ टू और इसमें से दो क्या जोड़ देंगे, एच टू जोड़ देंगे। अब ध्यान देना यहाँ पर दो ऑक्सीजन, यहाँ पर चार है, यहाँ पर दो और दो यानी कि चार, यहाँ पर भी चार। क्लियर हो गया। अब हाइड्रोजन को देखते हैं, यहाँ पर हाइड्रोजन कितने चार, लेकिन यहाँ पर हाइड्रोजन है ही नहीं, तो इसमें क्या करेंगे हम चार एच प्लस जोड़ेंगे। लेकिन ध्यान देना एच प्लस के साथ में दोनों साइड जितने हम एच प्लस जोड़ते हैं उतने ओ एच भी जुड़ेंगे क्षारीय माध्यम होने के कारण से। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे M N O four minus M N O two two H two O. अब देखना हमको यहाँ पर क्या करना है, चार एच प्लस जोड़ने हैं। तो यहाँ हम क्या करेंगे, यहाँ पर चार एच प्लस जोड़ देते हैं, प्लस साथ में ओ एच भी जोड़ेंगे, कितने, चार, ये जोड़ेंगे। और यहाँ पर ओ एच जोड़ना पड़ेगा दोनों साइड, यानी कि चार ओ एच यहाँ पर भी जोड़ेंगे, यानी कि ये इस प्रकार से बन जाएगी M N O four minus plus चार एच प्लस और चार ओ एच माइनस, और यहाँ से हो जाएगा M N O two plus two H two O plus four O H minus. अब ध्यान देना, हम जानते हैं कि एच प्लस हो और एच माइनस हो, उन दोनों के मध्य अट्रैक्शन होता है तो क्या बनता है, जलकाणु बनता है। तो M N O four minus यहाँ से क्या बन जाएगा, चार एच टू ओ बन जाएगा, और यहाँ तो वही रहेगा M N O two plus two H two O plus four O H minus. अब हमको क्या करना है, आयन संतुलित करना है, यानी कि इलेक्ट्रॉन संतुलित करना है। अब देखिए गाइज, यहाँ पर माइनस कितने, केवल एक है, कितना है, एक है, बाकी यहाँ पर कोई नहीं है। यहाँ पर देखते हैं, यहाँ पर है चार ओ एच माइनस। देखिए यहाँ पर है, कहने का मतलब चार इलेक्ट्रॉन है, कितने इलेक्ट्रॉन है, चार इलेक्ट्रॉन है। और यहाँ कहने का मतलब कितना है, एक इलेक्ट्रॉन है, यानी कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन की कमी है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर कितने इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे, तीन इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर चार है तो यहाँ पर चार करने के लिए हम क्या करेंगे, तीन इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे, यानी कि यहाँ पर हो जाएगा M N O four minus plus H two O, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, तीन इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे। यहाँ पर ये समीकरण कौन सी बन गई गाइस, तीस, पहली समीकरण। कौन सी समीकरण बन गई, पहली समीकरण। अब हमको अर्ध अभिक्रिया सेकंड लेनी है, तो यहाँ पर मैं इक्वेशन सेकंड ले लेता हूँ। सेकंड इक्वेशन कौन सी है, आई माइनस, इससे बन जाता है क्या, आई टू। अब देखते हैं यहाँ पर हाइड्रोजन ऑक्सीजन के अलावा जितने भी होते हैं उनको हम संतुलित करते हैं। तो यहाँ पर आई टू कितने, दो, यहाँ पर एक है, तो यहाँ पर दो आई कर देंगे माइनस, और यहाँ से बन जाएगा आई टू। अब हम किसको देखते हैं, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन को देखते हैं। यहाँ पर पहले ऑक्सीजन को देखेंगे तो ऑक्सीजन है ही नहीं तो इसको छोड़िए, हाइड्रोजन है ही नहीं इसको भी छोड़िए। अब किसको देखेंगे, आयन को देखेंगे। यहाँ पर कितने आयन है, माइनस टू, यानी कि यहाँ पर कह सकते हैं हम दो इलेक्ट्रॉन है। कितने इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन है। यहाँ पर एक भी इलेक्ट्रॉन है, यानी कि जीरो इलेक्ट्रॉन है। कितने, जीरो इलेक्ट्रॉन है। इन दोनों को बैलेंस करने के लिए, यानी कि इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने के लिए हम यहाँ पर हम क्या करेंगे, दो इलेक्ट्रॉन ऐड करेंगे, यानी कि कह सकते हैं कि टू आई माइनस से यहाँ पर बन जाएगा आई टू, और इसमें दो इलेक्ट्रॉन हम ऐड करेंगे, तो ये समीकरण कौन सी बन जाएगी, सेकेंड। ध्यान देना गाइज, अब हम क्या करते हैं, दोनों को मिलाते हैं, यानी कि ये पहली समीकरण सेकंड समीकरण को मिलाते हैं, लेकिन ध्यान रखना है कि इसमें इलेक्ट्रॉन समान होना चाहिए। तो गाइज हम समान करने के लिए क्या करेंगे, तीन इलेक्ट्रॉन इसमें और दो इलेक्ट्रॉन इसमें, यानी कि इसमें दो का गुणा करेंगे ऊंची संख्या का और इसमें तीन का गुणा करेंगे, तो यहाँ पर छः इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे और यहाँ पर भी छः इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो फर्स्ट समीकरण हम कितने का गुणा करते हैं, दो का। अब जो दूसरी थी उसमें हम किसका करेंगे, तीन का। तो यहाँ पर ध्यान ध्यान है। अब हम क्या करते हैं, ये समीकरण चौथी और ये तीसरी, इन दोनों को हम क्या करते हैं, मिलाते हैं कट आउट करने के लिए। तो कट आउट करने के लिए हम इन दोनों को मिलाएंगे। तो पहले अभिकारक अभिकारक को मिलाते हैं, फिर बाद में उत्पाद उत्पाद को मिलाते हैं। प्रोडक्ट अब प्रोडक्ट को मिलाएंगे तो यहाँ पर टू एम। अब गाइस हम क्या करेंगे, ये सिक्स इलेक्ट्रॉन से सिक्स इलेक्ट्रॉन कट जाएगा, एट एच टू से यहाँ पर फोर एच टू कट जाएंगे और यहाँ पर एट ओ एस नहीं है, यहाँ पर ओ एच छोड़िए इसको, खैर तो यहाँ पर बाकी कोई कटेगा नहीं, तो यहाँ पर हो जाएगा, इसको मैं यहाँ पर लिख देता ये हमारी हो जाएगी संतुलित समीकरण। कौन सी समीकरण, संतुलित समीकरण। इस टाइप से संतुलित समीकरण हम करते हैं। ये क्षारीय माध्यम था और अगले जो बताया वो अम्लीय माध्यम था। तो I hope आपको ये दोनों संतुलित करना आ गया होगा। और कुछ डाउट हो तो कमेंट जरूर करना, अगले वीडियो में मैं बता दूंगा। तो यहीं एंड करते वीडियो को, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।